आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question है the equilibrium constant for the reaction N2 plus 3H2, uh, it gives 2NH3 is K। तो K दिया गया है इसकी रिएक्शन के लिए EQUILIBRIUM CONSTANT। तो पूछा है what will be the equilibrium constant for the reaction involving decomposition of 1 mole of ammonia. So ammonia के decomposition के लिए 1 मोल के लिए आपका EQUILIBRIUM CONSTANT क्या होगा? तो आपको क्या दिया है N2 plus 3H2, it gives equilibrium state लगा, मतलब यहाँ पे EQUILIBRIUM का साइन लगा देते हैं, 2NH3। सो इसकी जो EQUILIBRIUM CONSTANT दिया गया है वो K दिया गया, ठीक है। EQUILIBRIUM CONSTANT जो है वो आपका K दिया गया। अब अगर बात करें कि decomposition ऑफ ammonia, तो ammonia के decomposition 1 मोल के लिए क्या हो जाएगा आपका, तो इसको इस रिएक्शन को पहले आप रिवर्स लिख दीजिए और हाफ से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जैसे ही रिवर्स करेंगे तो हाफ से मल्टी मतलब ये आएगा 2NH3। अगर मैं रिवर्स करके लिखूं N2 plus 3H2, ठीक है। अब हाफ से मल्टीप्लाई करना है आपको पूरे इक्वेशन में, तो आपका आ जाएगा NH3, ठीक है, ये आ जाएगा half N2 plus three by two H two, ये हो जाएगा, ठीक है। सो इसी के लिए तो EQUILIBRIUM CONSTANT बताना है। तो जब ये आपका 2 मोल्स फॉर्म हो रहा था तो EQUILIBRIUM CONSTANT के है। जब ये आपका रिवर्स में रिएक्शन लिखी जाएगी, इसका रिवर्स लिखा जाएगा, मतलब decomposition लिखा जाएगा, तो इसका जो इतने का हाफ का मल्टीप्लाई करके नहीं बोल रहे हैं हम, इतने का बोल रहे हैं। सो इसका EQUILIBRIUM CONSTANT जो होगा, के EQUILIBRIUM मतलब EQUILIBRIUM CONSTANT होगा, वो आपका रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। रिवर्स का मतलब यहाँ EQUILIBRIUM में होता है आपका अपोजिट, तो रेसिप्रोकल, तो रेसिप्रोकल मतलब वन अपॉन के हो जाएगा। अब यहाँ मैंने हाफ से मल्टीप्लाई किया तब जाके ये आई, ठीक है। ये कब के लिए है, इतने के लिए, ठीक है, जो लिखा। अब हाफ से मल्टीप्लाई करके ये आया, सो इसके लिए EQUILIBRIUM CONSTANT क्या हो जाएगा, के EQUILIBRIUM, वो आपकी जो जितने आप मल्टीप्लाई करते हैं उसी की वो पावर हो जाता है, ठीक है, उतने में ही वो आपका पावर में चला जाता है। सो ये आ जाएगा आपका वन अपॉन के, के की पावर कितना हो जाएगा, हाफ, ठीक है। सो वो आपका पावर में चला गया और इसको लिखा जा सकता है one upon under root के। सो इसका EQUILIBRIUM CONSTANT हो जाएगा one upon under root के, और this is the answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।